गुड मॉर्निंग बच्चों। तो अभी आ, मैं आपको एक आज बहुत इंटरेस्टिंग चीज पढ़ाने वाली हूँ, लेकिन इन सब चीजों को पढ़ाने से पहले, जो मैं पढ़ाने वाली हूँ उससे पहले मेरा आप सबसे एक सवाल है। जरा सा खिड़की के बाहर देख के बताइए कि दिन हो रहा है या रात। मुझे पता है बट फिर भी मैं जानना चाहती हूँ। दिन हो रहा है, वेरी गुड। थोड़ा देर बाद, अभी से पांच घंटे छह घंटे बाद जब आप लोग घर चले जाओगे तो क्या तब भी दिन रहेगा? शाम हो जाएगी, सूरज ढल जाएगा और फिर थोड़ी देर बाद क्या हो जाएगा? रात हो जाएगा। रात को हम क्या कहते हैं? जब पूरी तरह से सूरज जो है वो आसमान में दिखता है कि नहीं दिखता है? नहीं दिखता है। वेरी गुड। तो दिन होता है, फिर रात होता है। अच्छा बच्चों, कभी ऐसा हुआ है कि सिर्फ दिन ही रह गया है, रात हुआ ही ना हो? या रात ही रह गया है, कभी दिन हुआ ही ना हो? है ना इंटरेस्टिंग। तो ऐसा ये जो हो रहा है, दिन रात दिन रात, फिर मॉर्निंग होता है, फिर आफ्टरनून होता है, फिर नाइट आती है। तो ये ये इतना जो आ, ये दिन और रात, ये जो रिपीटेड चीजें हो रही हैं, ये कैसे हो रही हैं? कोई ऐसा तो नहीं ना कि कोई इसकी बल्ब सेट है, मैंने उसे जला दिया और दिन हो गया और रात हो गया? <laughs> नहीं। तो ये सब का एक क्या है, प्रोसेस है। ये कैसे हो रहा है? कोई तो रीजन होगा ना। हमारा अर्थ कुछ तो कर रहा है ना जिससे ऐसा हो रहा है। अच्छा, अब मेरा एक और क्वेश्चन है आप सबसे। समर के बाद फिर मॉनसून आता है, फिर विंटर आता है, फिर सीजन भी चेंज होता है ना बच्चों? क्या आपने सोचा है कभी ये सीजन क्यों चेंज हो रहा है? अच्छा, विंटर के बाद फिर से क्या आता है, आप बताइए। हाँ, गुड, स्प्रिंग। फिर स्प्रिंग के बाद फिर फिर समर आता है, फिर ऑटम आता है, ये फिर मॉनसून आता है, फिर ऑटम आता है। इतने सारे सीजन्स भी चेंज हो रहे हैं, डे और नाइट भी हो रहा है। ये सब कंट्रोल कैसे हो रहा है? आखिर क्या रीजन है हमारा? कोई तो रीजन होगा ना बच्चों, कुछ तो बात होगी ना। ये ये दिन आ जा रही है, फिर रात आ जा रही है, तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, किस चीज से रिलेटेड पढ़ने वाले हैं? क्या एनी गेसेस? एनी गेसेस? हाँ, आज हम लोग अर्थ के बारे में पढ़ने वाले हैं। आखिर अर्थ में ऐसी क्या चीजें होती हैं जिसकी वजह से कभी तो दिन हो रहा है, फिर रात हो रही है। ऐसा नहीं कि कभी भी हो जा रहा है, एक प्रॉपर पैटर्न है। दिन हो रहा है, फिर दोपहर आती है, फिर रात होती है, फिर देश के दूसरे हिस्सों में उस समय दिन हो रही होती है तो दूसरे हिस्सों में रात हो रही होती है। तो ये सब, और फिर कभी गर्मी होती है, फिर ठंड होती है। कुछ इलाके तो ऐसे हैं उनमें लगातार ठंड रहती है। कौन बताएगा कि कहां पर लगातार ठंड रहती है? किसी को पता है? रेज योर हैंड्स।
वेरी गुड पोल्स पे, क्योंकि वहाँ पे सूरज बहुत अच्छे से नहीं पहुँच पाता है। सूरज का जो वार्मथ है ना, सन की जो वार्मथ है वो वहाँ पे कई बार नहीं पहुँच पाती है, सनलाइट भी नहीं पहुँच पाती है और वहाँ पे पूरा वो इलाका बर्फ़ से ढक जाता है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मोशंस ऑफ़ द अर्थ. मैं यहाँ नीचे लिख दे रही हूँ, आप लोग थोड़ा सा टीचर्स पीछे लिखिएगा। रीजन की यहाँ पे कुछ गड़बड़ ना हो जाए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मैंने थोड़ा सा यहाँ लिख दिया, मुझे यहाँ स्पेस था, मैं नहीं लिख पाई। ये सब समझने की बातें हैं जो आप लोगों को समझना है। आप लोग इस तरह से नहीं लिख के आ जाइएगा। मैं बस आप लोगों को समझाने के पर्सपेक्टिव से हर चीज़ें कर रही हूँ। तो चलिए हाँ तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मोशंस ऑफ़ द अर्थ. अब कोई मुझे बताएगा कि मोशन क्या होता है? क्या होता है मोशन? आ, मैं यहाँ से चल जाती हूँ ऐसे। मोशन हुआ ना, है ना? ये मार्कर ऐसे है, अभी ऐसे ऐसे जा रहा है, टाइम बढ़ रहा है और ये ऐसे ऐसे जा रहा है। कोई भी चीज़ अगर अपनी पोजीशन को चेंज कर रही है या मूवमेंट कर रही है तो वो क्या हो रहा है? मोशंस होता है बच्चों। इसी प्रकार अर्थ में भी मोशन होते हैं। अर्थ में भी क्या होता है? मोशन होता है। मोशन का सबसे एकदम साधारण से एग्जांपल मैं दे रही हूँ। अब आप बताइए, एक मिनट, आप खड़े हो जाइए और चल के यहाँ आइए। वेरी गुड ये क्लासरूम सिचुएशन बता रही हूँ मैं टीचर्स, क्लासरूम में ऐसे करेंगे और DEMO में कोई वहाँ पे ऐसा नहीं है कि कोई खड़ा होके आपके पास आ जाएगा, वो पैनल के लोग हैं। आपको इमेजिन करना है कि स्टूडेंट्स ऐसे हैं और आप फ्लो में जैसे आपको कंफर्टेबल लगे आप टीचर्स पढ़ा सकते हो वो चीज। आपने, आप चल के इतना दूर आए तो ये क्या हुआ? मोशन हुआ। आपने अपनी पोजीशन को चेंज किया इतने समय में, है ना? सिमिलरली हम लोग आज जानेंगे रोटेशन और रिवॉल्यूशन का कॉन्सेप्ट। क्या जानेंगे हम लोग? अर्थ में जो रोटेशन होता है, है ना, और रिवॉल्यूशन होता है, इसका कॉन्सेप्ट जानेंगे। ये अर्थ है, अर्थ रोटेट करता है अपने एक्सिस पे। किस पे रोटेट करता है? अपने एक्सिस पे। तो क्या कोई एक्सिस होती है? कोई ऐसी लाइन है जो अर्थ को डिवाइड कर दे रही है? अगर अर्थ डिवाइड हो जाएगी तो दो टुकड़ों में टूट जाएगी, फिर हम कैसे, फिर कैसे होगा, फिर तो फर्श सब गड़बड़ हो जाएगा। ऐसा नहीं होता है। एक्सिस क्या होता है? एक इमेजिनरी लाइन होता है। हम एक लाइन मान लेते हैं, इमेजिनरी लाइन मान लेते हैं, यानी मैंने मान लिया वो इनविजिबल है, वो क्या दिख सकता है? नहीं दिख सकता है। तो इनविजिबल लाइन जो हमने जस्ट इमेजिन किया है, हमने जस्ट सोचा है बच्चों, उस पे अर्थ जो है, अब देखिए आपके पास मार्कर होगा या चौक होगा वहाँ पे, है ना? तो सबसे बढ़िया आपको ऑब्जेक्ट मिल गया, मल्टी डायमेंशनल ऑब्जेक्ट मिल गया वहाँ पे आपको। आप इसका मदद ले सकते हैं चौक का या मार्कर का। बच्चों, अब ये देखिए मैं क्या कर रही हूँ। मार्कर को ऐसे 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 मैं रोटेट कर रही हूँ, रोटेट कर रही हूँ, रोटेट कर रही हूँ, यानी ये मार्कर क्या हो रहा है? घूम रहा है, घूम रहा है। इसी प्रकार अर्थ जब अपने एक्सिस पे ऐसे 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 जब घूमता है, यही चीज़ कहलाता है जी रोटेशन। समझ में आई बात? ये अर्थ है। ये क्या है? अर्थ है। यहाँ पे कोई स्फेरिकल बॉल या ऐसा कुछ लिया जाए तो बच्चों को ज़्यादा बेहतर समझाया जा सकता है। जैसे कि स्कूल्स में चीज़ें आप घर से लेके जा सकते हैं एज ए टीचर या फिर वहाँ के स्कूल में भी अवेलेबल होगा। तो गोल चीज़ से ज़्यादा अच्छा समझाया जा सकता है। ऐसे ऐसे ऐसे। वहाँ पे आपके पास DEMO में कोई चीज़ नहीं है तो आप सिंपली मार्कर या चौक का यूज़ कर सकते हैं। रोटेट कर रहा है ना, देखो अपने एक्सेस पे ऐसे ऐसे रोटेट कर रहा है तो ये क्या हो गया? ये अर्थ का रोटेशन हो गया और इसी की वजह से दिन होता है डे या नाइट, डे या नाइट, है ना? जिस तरफ़ जो है, जिस तरफ़ अर्थ जै, जैसे ये रोटेट कर रहा है तो ये सन के सन के सामने से रोटेट कर रहा है, सन सन की किरणें इस पर पड़ रही है, जिस तरफ़ किरण पड़ी वहाँ हुआ दिन, और जिस तरफ़ सूरज की किरण नहीं पड़ी वहाँ हुआ रात। फिर से ये गोल घूमता रहा, जिधर जिधर सूरज की किरण पड़ी वहाँ हुआ दिन, जहाँ सूरज की किरण पड़ी, ये अगर सन है तो जहाँ किरण पड़ी वहाँ हुआ दिन, और जहाँ नहीं पड़ी जी वहाँ क्या हो गया हमारा रात। वेरी गुड। तो ऐसे हम लोग रोटेशन को डिफाइन कर सकते हैं। बच्चों, रिवॉल्यूशन क्या होता है, ये हम लोग अभी मैं आपको बस थोड़ा सा आइडिया दे दे रही हूँ रोटेशन और रिवॉल्यूशन का, इससे ज्यादा डिटेल अभी हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो लेकिन इस चैप्टर में अच्छे से पढ़ने के लिए आपको रोटेशन और रिवॉल्यूशन का कंसेप्ट पहले मैं बता रही हूँ। रिवॉल्यूशन क्या होता है, ये अर्थ है, है ना, और ये सन है। जब अर्थ, अब ये मैं दिख, दिखाती हूँ इस मार्कर से, ये है मार्कर और ये ये अर्थ है और ये सन है, ठीक है। अब जब ये जो है अर्थ ऐसे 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 घूमता है, एक जगह नहीं, ऐसे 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 चारों बगल जब घूमता है तो ये हमारा क्या कहलाएगा, रिवॉल्यूशन। जब चारों बगल परिक्रमा करने को क्या बोलते हैं, रिवॉल्यूशन। और इसके वजह से जो है सीजन यानी मौसम में जो है बदलाव हमें देखने को मिलता है बच्चों। हमारा जो ये अर्थ अपने एक्सिस पे ऐसे ऐसे गोल गोल घूमता है, इसकी वजह से दिन और रात आती है। और जब ऐसे ऐसे ऑर्बिटल तरीके से सन के चारों बगल जब अर्थ परिक्रमा करता है, गोल गोल घूमता है, तो हमें क्या देखने को मिलता है, दिन, ये दिन रात, दिन और रात नहीं, मौसम में बदलाव देखने को मिलता है। मौसम में क्या होता है, बदलाव देखने को मिलता है, ठीक है।
तो इसी के बारे में, रोटेशन और रिवॉल्यूशन के बारे में इस चैप्टर में हम लोग डिटेल में जानेंगे, कैसे क्या होता है, इसके बारे में हम लोग अच्छे से जानने की कोशिश करेंगे। तो टीचर्स, ये एक तरीका है पढ़ाने का। आपके पास चौक है, आप चौक का एग्जाम्पल ले लीजिए और इंटरेस्टिंग तरीके से बताइए, थोड़ा सा फेस पे एक्सप्रेशन रखिए, थोड़ा सा आप ये नहीं कि बस आप गए गुड मॉर्निंग बच्चों, तो ये हम लोग आज पढ़ाने वाले हैं मोशंस ऑफ द अर्थ, आप बोर्ड पे ऐसे चिपके हुए हो और आप लिख भी रहे हो, ये तरीका नहीं है। थोड़ा सा स्पेस दीजिए बच्चों को, आपने क्या लिखा है वो भी दिखना चाहिए, आपकी फेस भी दिखनी चाहिए, टॉपिक भी दिखना चाहिए और एक्सप्रेसिव रहना है, बातें करते रहना है। आपको इमेजिन करना है कि वहां पे पैनल में बच्चे हैं, ठीक है। तो एकदम से, और एक और छोटा सा टिप्स है, क्लास सिक्स को पढ़ाना, यानी टीजीटी के टीचर में जब फाइव क्लास से आप ऊपर चले जाते हो तो बहुत ज्यादा प्लेवे मेथड यूज करने की जरूरत नहीं है। रोटेशन, रिवॉल्व, जनरली ये चीज जो होता है ये वन टू फाइव में ज्यादा करना चाहिए प्लेवे मेथड, यानी कि हम कोई चीज पढ़ा रहे हैं तो बारिश बरसी, मतलब एनीथिंग, मैं रैंडम कुछ कह रही हूँ, गा गा के पढ़ाना है, डांस कर करके पढ़ाना है, टेडी बेयर बन के पढ़ाना है, क्योंकि वो छोटे बच्चे हैं। लेकिन क्लास सिक्स के बच्चे के आगे आपको ये नहीं कि अब यहाँ पे अब आप बहुत ज्यादा गाना गाने लगे, motions of the earth, that will look awkward, थोड़ा सा ऑकवर्ड लगेगा सिक्स क्लास के बच्चों के लिए। मैं ये भी नहीं कहती कि आप सुपर मैच्योर बन जाइए कि आप ग्रेजुएशन के बच्चों को पढ़ा रहे हो एकदम, हाँ जी आ गई मैं, चार लेक्चर दिए और निकल गए, वो भी नहीं। एक बैलेंस क्रिएट करना है, ना तो बहुत ज्यादा प्लेवे मेथड होना चाहिए, ना सुपर मैच्योर मेथड होना चाहिए, आराम से एकदम आ, वो फ्लो को मेंटेन करते हुए बच्चों, हाँ, एक्सप्रेसिव रहते हुए पढ़ाना है। जरूरी नहीं कि जैसा मैंने आज पढ़ाया सेम टू सेम आपका पढ़ाना, पढ़ाने का तरीका सेम हो टीचर्स। अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो मैं आपको क्लियर कर दूं, आपका पढ़ाने का तरीका मेरे तरीके से अलग भी हो सकता है, क्योंकि हर टीचर्स डिफरेंट है। मैं अगर होती तो मेरा तरीका ये होता, आपका जो भी तरीका हो, मैंने आपको कोशिश किया एक आइडिया देने का कि हाँ आप इस तरीके से पढ़ा सकते हो। फेस के एक्सप्रेशन को कैसे करना है मैनेज, कैसे इंटरेक्शन को थोड़ा ज्यादा ये बनाना है, मतलब कहते हैं ना two way communication, one way नहीं लगना चाहिए, तो ये सब में आपको हेल्प करेगा। बाकी कंटेंट आप अपना खुद से बना सकते हो। आपको पहले मोशंस ऑफ द अर्थ, पहले आपको मोशन बताना है कि पहले आपको रोटेशन बताना है, ये सब आप अपने तरीके से फ्रेम करके जाइए जो आपको कंफर्टेबल लगे, जिसमें आप कंफर्टेबल है, जिस टॉपिक में आप कंफर्टेबल है, जिस चैप्टर में आप कंफर्टेबल है, वो पढ़ाइए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। एक आ, मुझे सवाल आया था कि होलिस्टिक डेवलपमेंट पे मैम वीडियो बनाइए, तो देखती हूँ अगर होगा तो होलिस्टिक डेवलपमेंट पे एक वीडियो बनाती हूँ। आप सबका भी कोई क्वेश्चन है तो जरूर कॉमेंट कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।